Hi everyone, you are watching Gnostic. My name is Lokesh. We are doing part 32. तो चलते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है इंटरनिसाइन। इंटरनिसाइन इसका मतलब होता है destructive to both side in a conflict. जब वॉर होता है या कोई फाइट होती है या कोई वायलेंस होता है तो डिस्ट्रक्शन दोनों साइड का होता है, ठीक है। तो जब डिस्ट्रक्शन दोनों साइड का हो तो उस वर्ड को कहते हैं इंटरनिसाइन, ठीक है। डिफरेंट वर्ड है तो विनाशकारी हो सकता है ये, ठीक है। Synonyms हैं इसके bloody, murderer, deadly, killer, fatal, that is lethal, poisonous, destruction, injurious and toxic. तो ये सिंपल था। नेक्स्ट चलते हैं इम्पायस। इम्पायस का मतलब होता है अश्रद्धालु, अधार्मिक और जो डिसरिस्पेक्ट करे किसी के भी रिलीजन को, ठीक है, उसे कहते हैं impious, showing a lack of respect for God और रिलीजन, ठीक है। एक तो होता है नास्तिक, ठीक है, तो वो गॉड पे बिलीव नहीं करता है, बट तुम बिलीव करो नहीं करो तुम्हारे ऊपर है, बट अगर आप दूसरे रिलीजन को छोटा दिखाओगे ना तो उस वर्ड को कहते हैं इम्पायस, और वो सही नहीं है, ठीक है। तो गॉडलेस, अनगॉडली, अनहोली, सिनफुल, ठीक है, पाप करने वाला, immoral, unrighteous, sacrilegious, profane, blasphemous, irreverent, disrespectful, ठीक है। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट words हैं, ठीक है, जैसे कि सैक्रिलीजियस है, प्रोफेन है, ठीक है, ब्लास्फीमस है। तो रेवरेंट मतलब होता है रिस्पेक्टफुल, ठीक है, और इरेवरेंट है तो डिसरिस्पेक्टफुल। ये पीछे हमने देख रखे हैं और ये कुछ words हैं जो एग्ज़ाम में भी आ रखे हैं, ठीक है। और एक वर्ड ऑफ एडवाइस ये है कि पहले अपनी वोकैब स्ट्रॉन्ग कर लो, ठीक है। और वोकैब कैसे स्ट्रॉन्ग होगी? words के आपको मीनिंग पता होना चाहिए और सिनोनिम्स पता है तो और भी अच्छा है। antonyms नहीं भी पता हो तो चलेगा, क्यों? क्योंकि उसका जस्ट अपोजिट होता है, ठीक है। उसके बाद एमसीक्यू करोगे तो बेनिफिट, ना तो कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि जब आपका फाउंडेशन ही थोड़ा वीक रहेगा ना तो फिर, फिर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो लोग कहते हैं कॉन्फिडेंस को कैसे लाएं, तो पहले अपना जो चीज़ तुम और तुम्हें पता होता है कि कॉन्फिडेंस आता कैसे है, ठीक है। तो एक वर्ड है don't put cart before the horse, ठीक है। अब हॉर्स का चेहरा इधर है तो कार्ट इधर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। कार्ट को क्या होता है, हॉर्स के पीछे।
तो नेक्स्ट चलते हैं। इनडिफरेंट, इनडिफरेंट का मतलब होता है नॉट इंटरेस्टेड और केयर अबाउट, ठीक है, परवाह ना करने को कहते हैं इनडिफरेंट, ठीक है, रुचि रहित, unconcern about, apathetic about towards, uncaring, casual, uninterested, uninvolve, ठीक है, केयरलेस, हीडलेस, माइंडलेस और रिगार्डलेस, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। इनडिस्पेंसेबल का मतलब होता है जो चीज़ रिप्लेस नहीं की जा सके, a very vital important part of something, कुछ भी हो सकता है वो, ठीक है, a very important so that it is not possible without it, कोई भी काम जिसका बगैर संपन्न ना हो। स्कूल में टीचर्स के बिना स्टूडेंट किसी काम के नहीं, तो आप किसी भी सेंस में उसे रिलेट कर लो, ठीक है। सिनोनिम्स है एसेंशियल, क्रूशियल, नेसेसरी, की, vital, needed, required, called for, requisite, important, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं इम्पेरेटिव, इम्पॉर्टेंट, जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है। अब इम्पॉर्टेंट को आप क्या रिप्लेस कर सकते हो, इम्पेरेटिव से। इम्पेरेटिव बोलना स्टार्ट कर दो इम्पॉर्टेंट की जगह, ठीक है। Master, mandatory, all important, vital, crucial, critical, essential, essence है जिसका अ मैटर लाइफ और डेथ और नेसेसरी, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण, आवश्यक, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट और अर्जेंट। नेक्स्ट चलते हैं। इनग्राशिएट मतलब होता है, इनग्राशिएट मतलब फ्लैटरी, बूट लिकिंग, तलवे चाटना किसी के, टू प्लीज समवन, ठीक है, फेवर करना, find favour, cultivate, win over, get on the good side, कहते हैं ना गुड बुक्स, नंबर कमाने के लिए कर रहा है, ब्राउनी पॉइंट्स, ये सब words हैं, ठीक है। Get on the good side, get in someone's good books, ठीक है, टॉडी टू, क्रॉल टू, नील भी कह सकते हैं, ग्रोवल, फॉन ओवर, ठीक है। तो ये कुछ words जो हमने पहले भी देख रखे हैं, तो इनग्राशिएट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चलते हैं। इंटेंसिव होता है lot of work in a short period of time, ठीक है। इंटेंस कहते हैं ना, इंटेंसिटी से काम करो, मतलब बहुत सारा वर्क कम समय में, बट उसकी इफिशियंसी, जो उसकी क्वालिटी है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए, उसे कहते हैं इंटेंसिटी, ठीक है। Thorough, in depth, concentration, rigorous, exhaustive, all out, concerted, thorough going, all embracing, all encompassing. Next चलते हैं। इंसोम्निया, जिसको नींद ना आए, ठीक है, आपको नींद नहीं आ रही है, अनिद्रा, sleeplessness, wakefulness, restlessness, awake, sleep deprivation मतलब नींद की कमी, ठीक है, स्लीप डिसऑर्डर, और inability to sleep, chronic sleeplessness, insomnia और स्लीप डिस्टर्बेंस। जब आप ओवर एग्जॉस्ट हो जाते हो ना, ओवर एग्जॉस्ट, तो आपको नींद नहीं आती है, तब भी नहीं आती है नींद। एक required amount of tiredness required होती है स्लीप के लिए, ठीक है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग रात को चाय और कॉफ़ी पीते हैं और हमें पता है चाय और कॉफ़ी से नींद नहीं आती है, बट कुछ लोगों को चाय और कॉफ़ी के बाद नींद आ जाती है। मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ जो चाय और कॉफ़ी पीने के बाद सो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो ओवर एग्जॉस्ट हो जाते हैं अपने दिन भर काम करते करते, ठीक है, मेंटली फिजिकली जो भी है। तो कॉफ़ी क्या करती है, उसको बैलेंस कर देती है। जो कैफीन होती है तो वो उसको बैलेंस कर देती है, किसको, जो ओवर एग्जॉस्ट हो जाते हैं हम, ठीक है, तो इसलिए वो लोग सो जाते हैं। तो चलो नेक्स्ट चलते हैं। इंट्रिपिड मतलब होता है without any fear of danger, the person is bold, audacious या ऑडासिटी, ठीक है, निर्भय जो है, fearless, unafraid, undaunted, dauntless, undismayed, unalarmed, unflinching, unshrinking, unblenching, unabashed, ठीक है। तो ये ब्रेव, तो ऐसे बहुत सारे words हमने पीछे देखे हैं, आप I am sure आप रिकॉल कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट चलते हैं। ये इंपॉर्टेंट वर्ड है इंट्रिपिड, ठीक है, मतलब ये एग्ज़ाम में आ चुका है उस सेंस में। वैसे सारे words मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इसमें कोई फालतू वर्ड मैं अवॉइड करता हूँ, जो कॉमन है सबको पता है तो मैं अवॉइड करता हूँ, क्योंकि आपका भी टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इम्बेसाइल मतलब होता है स्टूपिड पर्सन, फूल, इडियट, क्रिटिन, ठीक है, मोरॉन, डॉल्ट, हाफ विट हमने देख चुका है, डलर्ड जो डल है, सिंपलटन, सिंपल माइंडेड भी देखा था हमने, निनकम्पूप, स्टूपिड और ब्लॉकहेड, ठीक है, ये सारे words हैं स्टूपिड के। नेक्स्ट चलते हैं। इम्प्लिसिटली, अब इम्प्लिसिटली क्या है, आपको इशारों इशारों में जब बात करते हैं ना, सिग्नल में, बॉडी लैंग्वेज में, विदाउट words देख कर जो समझ जाते हैं, ठीक है, इसका एक फ्रेज़ है, अभी उस पर आते हैं। तो इम्प्लिसिटली मतलब होता है अव्यक्त रूप से, डायरेक्टली नहीं बोला है, इनडायरेक्ट तौर पे आप समझ गए हो, ठीक है, मुंडी हिलाते हैं, समझ गए हो ना आप। Capable of being understood from something else through unexpressed, मतलब words से नहीं बोला गया है, सिग्नल के माध्यम से बोला गया है, ठीक है। Way that is not directly expressed, ये भी है। और जो फ्रेज है that is read between the lines, ठीक है, Read between the line मतलब उसके अंदर छुपे हुए अर्थ को समझो। तो वो अर्थ लिखा नहीं है बट आपको समझना पड़ता है। तो ये है, तो इसको सिग्नल से ले लो, ठीक है। Indirectly, tacitly, inherently, impliedly, unspoken, inferred, elusive, suggestive, subtle, understoodly. तो सिग्नल, साइन और ये सब भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं। इंडिजीनस मतलब वो होता है जो आप अपने ही घर में बना रहे हो, दैट इज स्वदेश, दैट इज स्वदेशी, ठीक है। लिविंग और growing in a place where they are from originally. कोई चीज़ इंडिया में बन रही है, that is made in India, which is indigenous, ठीक है। तो अभी फेस्टिव सीजन आ रहा है, ठीक है। As an Indian I urge you all to buy made in India products, ठीक है। तो चलते हैं आगे। Native, aboriginal, autochthonous, endemic, original, first nation, inborn, local, home grown और प्रिमिटिव। प्रिमिटिव ट्राइब होती है ना, ठीक है। कुछ चीज़ें एंडेमिक भी होती हैं, प्लांट्स वगैरह आपने पढ़ा होगा, एनिमल पढ़ा होगा, आई यू सी एन, ठीक है। चलते हैं आगे। इम्पासिवली मतलब होता है एक्सप्रेस नो इमोशन और reaction. Poker face, poker face में क्या होता है, ये कार्ड गेम है, कोई रिएक्शन नहीं देता बंदा, अगर बेकार कार्ड है तो उसके चेहरे पे नहीं आता है, that is a poker face, ठीक है। तो इसमें कोई इमोशन नहीं होना है, ठीक है। स्टोन फेस भी कहते हैं इसको, इमोशनलेस। स्टोइकली मतलब होता है बहुत दर्द हो रहा है बट आप उसको दिखा नहीं रहे हो, ठीक है। तो वो एक कहावत है कि तुम इतना क्यों मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, ठीक है। तो ये उस टाइप का ही है। अनइमोशनली, ठीक है, इनडिफरेंट, कूल, डिटैच्ड, डिटैच्ड है वो अटैच नहीं है अपने जो भी इमोशन चल रहा है अंदर, ठीक है। अनरिस्पॉन्सिव, अनफीलिंग, ब्लैंक और एक्सप्रेशनलेसली। तो चलते हैं अभी next, this is a good word. Inebriated मतलब होता है अफेक्टेड बाय अल्कोहल और अ फर्मेंटेड बेवरेज।
नशे के प्रभाव में, ठीक है, तो ड्रंक है, इंटॉक्सिकेटेड है, टिप्सी हो जाते हैं, राइट, मतलब माइंड एंड बॉडी का कनेक्शन थोड़ा लूज हो जाता है तो बैलेंस नहीं होता है, and we get tipsy. Hammered, sloshed, wasted, ठीक है, अपनी सुध में नहीं रहना, प्लास्टर्ड, बर्स्ट, ब्लोटो और सूज्ड मतलब होता है प्रिजर्व्ड इन पिकल और अ मैरिनेट, फर्मेंट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ सिनोनिम्स थे। तो इनएब्रिएटेड मतलब होता है a person who is affected by alcohol और ड्रंक। नेक्स्ट चलते हैं। इंसिपिएंट का मतलब होता है बिगनिंग। हमने बहुत सारे वर्ड देखे हैं, अगेन पायनियर मैं बोलूँगा, इंसेप्शन बोलूँगा, ठीक है, ये कुछ words हैं और पीछे भी हमने बहुत सारे words देख रखे हैं। बिगनिंग, इनिशियल हमने देखा था एक फाउंडेशन, फाउंडर, ठीक है, कमेंस, तो कमेंसिंग यहाँ भी आ गया। Inchoate, emerging, inceptive, early, developing, nascent, embryonic, ठीक है, एम्ब्रायोनिक, एम्ब्रियो होता है ना, तो ये वही है। नेक्स्ट चलते हैं, इनजेन्युइटी, स्किल और क्लेवरनेस, ठीक है, प्रतिभाशाली और क्लेवरनेस किस पर यूज़ हो रही है, टू सॉल्व अ प्रॉब्लम और इन्वेंट अ थिंग, तो that person is a talented person, उसे कहते हैं इनजेन्युइटी। तो क्रिएटिविटी, क्लेवरनेस, रिसोर्सफुल है, प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, इन्वेंटिवनेस है, ओरिजिनल है, इनोवेशन है, imaginative, skillful, artful, genuine and many other words which we have seen earlier, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट, इम्पैकुनियस। इम्पैकुनियस मतलब होता है हैविंग लिटिल और नो मनी, पेनीलेस, निर्धन, ठीक है, इंडिजेंट, डेस्टिट्यूट मतलब होता है poor, poverty stricken, broke, bankrupt, needy, deprived, impoverished, insolvent, ठीक है, और बहुत सारे words हमने पीछे देख रखे हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट, इनफैलिएबल, जो मिस्टेक ना करे, द पर्सन इज परफेक्ट, परफेक्शनिस्ट होते हैं ना, ठीक है, तो वो, तो वो भूल कर भी भूल ना करे, है ना, तो अनअरिंग, अनअरिंग, ठीक है, रिलायबल है, अनफेलिंग है, फॉल्टलेस है, फ्लॉलेस है, परफेक्ट है, डिपेंडेबल, उस पर हम डिपेंड कर सकते हैं, ठीक है, ट्रस्टवर्दी है, सर्टन, श्योर, ठीक है।
तो चलते हैं नेक्स्ट, इसमें हम invulnerable, that is invulnerable, vulnerable मतलब होता है जो खतरे में है, that person is a weak और थिंग इज अ वीक। और इनवल्नरेबल होता है जिसको आप नुकसान नहीं पहुंचा सकते हो, ठीक है, वल्नरेबल को आप नुकसान पहुंचा सकते हो, दैट थिंग इज अभेद। अनअसाइलेबल, इनप्रेग्नेबल, ठीक है, अनब्रेकेबल, इनडिस्ट्रक्टिव, इम्यून है, bullet proof, secure, safe, shielded, protected, ठीक है। लास्ट वर्ड देख लेते हैं, impeccable, without any mistake, fault. तो हम जो पीछे वाला वर्ड है इनफैलिएबल को भी इसमें ऐड कर सकते हैं। All right, this is also faultless, flawless, perfect, immaculate, spotless, stainless, pristine, untarnished, unblemished, exemplary, exquisite, ठीक है, कमाल, ठीक है। ये खाने के तौर पे यूज़ करते हैं, जो चीज़ बहुत ही बढ़िया बनी हो उस सेंस में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। त्रुटि, त्रुटि मतलब होता है गलती, त्रुटि, और त्रुटिहीन मतलब जिसमें गलती ना हो, ठीक है। तो अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।